आज हम पढ़ेंगे bhaishajya Kalpana के आधारभूत सिद्धांत। चैप्टर 2 है bhaishajya Kalpana के आधारभूत सिद्धांत। bhaishajya Kalpana के आधारभूत सिद्धांतों को ही औषध निर्माण विज्ञान का सिद्धांत कहा गया है। देखिए ऐसा क्यों? bhaishajya Kalpana में हमारा मेन मोटिव क्या होता है, हमारा मेन प्रयोजन क्या होता है, औषध योगों का निर्माण करना। ठीक है, तो bhaishajya Kalpana के जो आधारभूत सिद्धांत होंगे उन्हीं को औषध निर्माण विज्ञान के आधारभूत सिद्धांत माना जाएगा। अब किसी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए हमें उसके बेसिक फंडामेंटल्स, बेसिक प्रिंसिपल्स का ज्ञान होना यानी आधारभूत सिद्धांतों का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। इसे औषध निर्माण की कला भी कहा जा सकता है। तो आइए हम पढ़ते हैं कि आधारभूत सिद्धांत कौन कौन से हैं। बेसिकली 5 बेसिक फंडामेंटल्स बताए गए हैं, 5 आधारभूत सिद्धांत बताए गए हैं। सबसे पहला परिभाषा, फिर दूसरा मान, फिर पंचविध कषाय कल्पना, चौथा है रस गुण वीर्य विपाक तथा प्रभाव, ये द्रव्य स्थित जो गुण रहते हैं उनके बारे में बोला गया है, और पांचवा अनुक्त या विशेषोक्त ग्रहण। ठीक है, सबसे पहले हम पढ़ते हैं परिभाषा के बारे में। परिभाषा में क्या है, स्पष्ट रूप में नहीं कहे हुए या बिना कहे हुए या संक्षिप्त में कहे हुए या फिर जिन द्रव्यों को लेकर संदिग्ध हो उन सब का निश्चित अर्थ की जानकारी हमें किससे मिलती है, परिभाषा से। ठीक है, कैसे? जैसे किसी कहीं लिखा होगा कि त्रिकटु, त्रिकटु बहुत ही संक्षिप्त में बोला गया है, लेकिन अगर हमें ज्ञान होगा तभी हम पता लगा पाएंगे कि वो त्रिकटु का मतलब है पीपली, मिर्च और सौंठ सभी समभाग में लिए गए हैं। ठीक है, ऐसे त्रिफला हो सकता है। आयुर्वेद में किसी बड़े वाक्य को अथवा किसी बड़े समूह को संक्षेप में कहने की प्रक्रिया को भी परिभाषा कहा जाता है। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं इसका, कहीं लिखा होगा कि किसी भी खनिज का XYZ का मर्दन किया गया, या चलो ले लो भावना दी गई, तो भावना से हम क्या ग्रहण करेंगे। अब भावना एक बहुत ही प्रिसाइज मैनर में उन्होंने बोल दिया कि भावना दी गई, लेकिन अगर हमें परिभाषा भावना की नहीं पता होगी तो हम तब तक नहीं समझ पाएंगे वो भावना का मतलब क्या है। अब भावना का अर्थ हुआ कि किसी भी चूर्ण में द्रव डालकर, जल, दूध या कोई भी नींबू रस आदि डालकर उसको तब तक मर्दन करना जब तक कि वो पुनः सूख ना जाए, पुनः सूख कर चूर्ण ना बन जाए, उसको बोलेंगे हम एक भावना। तो ऐसे ही एक बड़े वाक्य को, एक बड़ी परिभाषा को उन्होंने प्रिसाइज मैनर में कर दिया, और इसी के कारण परिभाषा जो है वो bhaishajya Kalpana के आधारभूत सिद्धांतों में मौजूद है। ठीक है, दूसरा आता है मान। मान मतलब मेजरमेंट। आयुर्वेद में औषध निर्माणों से भक्षण, पथ्य, अनुपान आदि सभी कार्यों में मान का अत्यंत महत्व है। अब किसी भी चीज़ को बनाना है हमें तो उसमें मेजरमेंट का सबसे मेन रोल रहता है। हम कोई भी चीज़ बनाते हैं, हम सबसे पहले यही पूछते हैं कि भी इसमें ये या उसके जो भी घटक द्रव्य हैं वो कितने कितने डालेंगे, तो वो हमें ज्ञान देता है मान से। आचार्यों ने कहा है कि बिना मान के कोई भी युक्ति संभव नहीं है तथा द्रव्य का प्रयोग बिना मान के निष्फल हो जाता है। कोई भी द्रव्यों का प्रयोग करना है, हमें कोई औषध योग बनाना है या औषध योग को किसी रोगी पर प्रयोग करना है, जब तक हमारे पास उसका मान नहीं होगा, जब तक हमें ये नॉलेज नहीं होगी कि उसको कितनी मात्रा में देनी है, उसको कितना अमाउंट में देना है, तब तक उसका जो प्रभाव होगा वो हमेशा निष्फल रहेगा। जैसे त्रिभुवन कीर्ति रस है, अगर उसको हम 1 तोला दे दें किसी रोगी को तो उसके उसमें गंभीर परिणाम आएंगे, कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट होनी स्टार्ट हो जाएंगे, उपद्रव दिखाई देंगे। लेकिन वहीं अगर हम सीतोपलादि चूर्ण को 1 रत्ती दें तो उसका कोई भी प्रभाव नहीं आएगा, वो निष्प्रभाव रहेगा, निष्फल रहेगा। इसलिए मान का चिकित्सा में अत्यंत महत्व है और इसीलिए ये bhaishajya Kalpana के आधारभूत सिद्धांतों में से एक है। उसके अलावा मान का प्रभाव औषध निर्माण के साथ साथ पथ्य एवं आहार निर्माण पर भी पड़ता है। कैसे? औषध निर्माण के साथ साथ वो आहार निर्माण पर भी अपना इफेक्ट डालता है। आहार निर्माण में भी हमें बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? किसी भी कल्पना को हमें अगर कोई आहार कल्पना ही है, जैसे औदन कल्पना में जल का अत्यधिक होना, इसका ज्ञान हमें केवल मान से मिल सकता है। ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तीसरा पॉइंट है हमारा पंचविध कषाय कल्पना। पंचविध कषाय कल्पना की जो डिटेल्स हैं वो चैप्टर 6 में भी पढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ पे एक ब्रीफ इंट्रो की पंचविध कषाय कल्पना क्या है। अब किसी भी कषायों में प्रयुक्त होने वाले द्रव्यों के प्रयोग के निमित्त संस्कार करना, मतलब किसी भी औषध योग में या किसी भी कल्पना में जो जो द्रव्य उपयोग होंगे उन पर रिक्वायर्ड प्रोसेसेस करना जिनसे कि वे ग्रहण करने योग्य बन जाएं, जिनसे कि वो एडिबल फॉर्म में या इंजेस्टेबल फॉर्म में बन जाए, उसको हम बोलेंगे कषाय कल्पना। उन सभी प्रोसेसेस को, उन सभी कल्पनाओं को हम बोलेंगे कषाय कल्पना। ठीक है जी। उसके बाद चरक के अनुसार कितनी है? चरक के अनुसार है 5 कषाय कल्पना, स्वरस, कल्क, क्वाथ, शीत एवं फांट। <clears throat> फिर सुश्रुत अनुसार है 6। उसमें सुश्रुत ने चरक के साथ साथ छठी ऐड करती है क्षीर, क्षीर कल्पना, जिसमें दूध में उबाल कर जो हम द्रव्यों को यूज़ करते हैं। उसके बाद आती है हमारे पास पंच कषाय योनिया, मतलब किन किन रसों की हम कषाय कल्पना कर सकते हैं। 6 रस में से सिर्फ लवण को छोड़कर हम पांचों रसों की कषाय कल्पना कर सकते हैं, जैसे मधुर कषाय, अम्ल कषाय, कटु कषाय, तिक्त कषाय एवं कषाय कषाय। ठीक है जी। उसके बाद हम देख लेते हैं कि जो पंचविध कषाय कल्पना थी उसमें गुरुता का क्या क्रम था, मतलब कौन सबसे ज़्यादा गुरु थी और कौन कम गुरु थी। तो गुरुता का क्रम देखें हम तो स्वरस सबसे अधिक गुरु, उसके बाद कल्क, क्वाथ, शीत और आखिर में फांट। और यहीं अगर हम सुश्रुत का भी कंपेयर करें तो सुश्रुत में जो क्षीर है वो सबसे आगे आ जाएगी, मतलब वो सबसे अत्यधिक गुरु है। ठीक है जी। अब चलते हैं हम नेक्स्ट।
अब हमारी नेक्स्ट है द्रव्य स्थित रस, गुण, वीर्य, विपाक एवं प्रभाव। द्रव्य के अंदर द्रव्य में क्या क्या जो फंक्शनल एलिमेंट्स हैं वो क्या हैं? रस, गुण, वीर्य, विपाक एवं प्रभाव। यद्यपि यह द्रव्य गुण शास्त्र का आधारभूत सिद्धांत है, परंतु bhaishajya Kalpana का भी यह सिद्धांत माना जाता है, क्योंकि bhaishajya Kalpana का विकास पूर्ण रूप से वानस्पतिक द्रव्यों से जुड़ा है। ठीक है, bhaishajya Kalpana में क्या है, हम वानस्पतिक द्रव्य जो है उनको उपयोग करके औषध योगों को बनाते हैं। तो जब तक उसका रस, गुण, वीर्य, विपाक एवं प्रभाव का हमें सम्यक ज्ञान नहीं होगा तब तक हम औषध द्रव्यों का निर्माण एक सम्यक तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए रस, गुण, वीर्य, विपाक आदि इन सब का ज्ञान होना हमें अत्यंत आवश्यक है। ठीक है, जैसे अब कोई पित्तजनक कोई रोग है जिसका जो पित्त की वजह से हुआ है, तो उसमें अगर हम उष्ण वीर्य के द्रव्यों को उपयोग करेंगे तो वह उससे उपद्रव आएंगे, लेकिन शीत द्रव्यों का उपयोग करने से हमें उसमें रोग में आरोग्यता का लाभ होगा। ठीक है, तो ऐसे हम देख लेते हैं द्रव्यों के जो रस हैं वो पंचभूत सिद्धांत से निर्मित होते हैं, मतलब पंचभूत सिद्धांत पर बने हुए हैं। जैसे हमारे पास 6 रस हैं, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय। ठीक है, मधुर अगर हम रस के पंचभौतिक संगठन देखें तो उसका क्या बन जाता है, जल प्लस पृथ्वी, अम्ल का पृथ्वी प्लस अग्नि, लवण का जल प्लस अग्नि, कटु का वायु प्लस अग्नि, तिक्त का वायु प्लस आकाश, कषाय का वायु प्लस पृथ्वी। ठीक है जी, ये लर्न करना बहुत ज़रूरी है, ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। उसके बाद हम ये तो हो गए रस का पंचभौतिक संगठन। उसके बाद अगर हम गुण देखें, इसके गुण कैसे पता चलेगा? अब देखिए मधुर रस में जल प्लस पृथ्वी, पृथ्वी के कारण जो मधुर रस होगा वो गुरु हो जाएगा। ठीक है, और वीर्य अगर हम देखें तो अम्ल और लवण रस जो होंगे वो अग्नि को बढ़ाने वाले होंगे, मतलब उष्ण वीर्य के होंगे। क्यों? क्योंकि इनमें अग्नि है, अग्नि पंच महाभूत इनमें है, तो इस वजह से ये होंगे उष्ण वीर्य के। ठीक है जी, उसके बाद हम चलते हैं अपने लास्ट जो पॉइंट है, अनुक्त या विशेषोक्त द्रव्यों का ग्रहण। अनुक्त या विशेषोक्त ग्रहण। ठीक है, अनुक्त मतलब जिनका कथन ना किया गया हो, जो अकथित हो, जिनका एक्सप्लेनेशन या वर्णन हमें नहीं मिलता हो, जिन्हें हमें अपनी कॉमन अंडरस्टैंडिंग से ग्रहण करना पड़ेगा। ठीक है, अब जैसे अगर काल का निर्देश ना हो कि हमने वो औषध किस टाइम लेनी है, किस काल में लेनी है, तो ये एक सेल्फ अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वो प्रातःकाल में लेनी है हमें। ऐसे ही औषध की मात्रा का अगर उल्लेख ना हो तो समभाग में मात्रा लेंगे। पात्र का उल्लेख ना होने पर मिट्टी का पात्र का उपयोग करेंगे। द्रव का निर्देश ना होने पर जल उपयोग करेंगे। तेल का निर्देश ना होने पर तिल का तेल उपयोग करेंगे। चंदन का निर्देश ना होने पर रक्त चंदन करेंगे। जैसे चंदन दो प्रकार के, श्वेत चंदन और रक्त चंदन। अगर उसमें से हमें नहीं बताया गया कि कौन सा वहाँ पे उपयोग करना है तो हमें वहाँ रक्त चंदन उपयोग करना है। ऐसे ही लवण है, पंच लवण है, लेकिन उसमें सबसे श्रेष्ठ सेंधव लवण को माना गया और अगर लवण का निर्देश ना हो कि कौन सा लवण का उपयोग करना है तो वहाँ सेंधव लवण का उपयोग किया जाएगा। ऐसे ही दुग्ध है, अष्ट है, लेकिन वहाँ पे हमें गोदुग्ध का यूज़ करना है। घृत में गोघृत और ऐसे मूत्र, मूत्र अष्टक है, लेकिन उसमें हमें सबसे श्रेष्ठ गोमूत्र को माना है, तो इस वजह से वहाँ गोमूत्र का उपयोग किया जाएगा। तो ये 5 थे bhaishajya Kalpana के आधारभूत सिद्धांत। ठीक है जी, thank you.